सब्सक्राइब कीजे वैदिक जोतिस शैनल को और शाथ बैल आइकन भी दबा दी ताकि नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रही जैसंतो सिमा, दोस्तो स्वागत है आपका वैदिक जोतिस में, जानते हैं आज क्या कहती है आपकी रासियां, कैसा रहीगा आपका दिन, सुर्वात करते हैं आज के सुवेचार सी अपने पसंद बीदर रिस्तों को समहाल लेना दोस्तों, अगर खो गए तो गूगल भी ढून नहीं पाएगा जिस रिस्ते में सम्मान ना हो, उस रिस्ते में ना रहना ही बहतर है, हमारे गलतियों से पूट न जाना, हमारे शरारत से कभी रूठ न जाना, तुम्हारी चाहत ही तुम्हारी जिंदगी है, इस प्यारे से रिस्ते को कभी भूल न जाना, जब सोच में मूच आती है, तब हर रिस्ते में खरोच आती हैं आज का पंचांग 27 फरवरे दो हचार चोबिस दिन मंगलवार फागुन मास के क्रश्नपक्ष की त्रीतिय तिथी रातरे एक बच कर तिरपन मिलट तक रहेगी इसके उपरां शतूरदसी तिथी प्रारम हो चाईगी हस्तनामक नक्षित्र सुब 25-7 .33 मिलट तक रहेगी आज का रहो काल अर्था दिन का सबसे असुप सब्सम्मे दूप़ा 3- 32 Ti extraordin महुरत अर्था दिन के सबसे सुप समय दुपहर बारा बच कर पंद्रा मिलट सी एक बच कर चार मिलट तक रहेगा आज शंद्रमा कन्या राशी पर संशार करेगी और आज शूरिय कुम्हराशी पर रहेंगी तुलारा से 27 फरवरे तु हशार शूबिस दिन मंगलवार कानून चिंताओं की वज़े से कोई यात्रा करनी पड़ सकती है दुश्मनों और मदभीदों का सामना करीं काम में ने ओशर आपके इंतिजार कर रही हैं बाच्चित करते से में ध्यार रखें म्यूजिक और डांस से आपको तनाव से मुक्ति मिल सकती है बच्चों और पालतु ज अच्छी योजनाये बनाकर आप अपने सपनों को पूरा कर सकती है आज आप असानी से सब काम करके जीवन के इसकोप को बड़ा कर सकती है अपनी एकागरता बनाए रखें और अपनी सारी उर्जह उसमें लगा दें ऐसा कुछ भी किसी को ना कह बैठे जो आपको बहुन आ दे सकती हैं रोजमर्रके गतिवीद्यों में गर्भवती महिलाओं को शौधानी बरतनी के आवशकता है आर्थिक तोर पर सुधार के चलते आप असानी से काफी वक्त से लंबित बिल और उधार चुका सकेंगे ऐसे विवादिस पदमुद्दों पर बहस करने से बचें जो आ चलती दफसर में काम तेज रफ़तार पकड़ लेगा इतकारी ग्रह कई ऐसे कारण पैदा करेंगे जिनकी वज़े से आज अब कुसी मैसूस करेंगे आज से पहले शादी सुधर जिन्दगी इतनी अच्छी कभी नहीं रही आज दुपहर बात पर इस्थीत यां शकरात्मक बनी रहेगी समय कोचे सद उपयोग करें युवा वर्ग वैक्ति गत कार्यों के सासा समाचिक विवस्ता को बहतर बनाने जैसे कार्यों में भी रूची लेंगे साथ ही अपनी युग्यता और कारे शमता में कोई मुकाम भी हाशिल कर लेंगी समवाद पर ध्यान देते रहे आपके द्वारा बोली गई बातों की वज़े से गलत फैमी हो शक्ती है ध्यार रखे जिन लोगों के कारणा आपका भरोसा तूटा था आप उन्हें माफ करेंगे लेकिन रिस्ता पहले की तरह नहीं हो पाईगा काम की तारिफ हो शक्ती है पार्टनर के साथ कि ये वादे क से रुके हुए कामों को लेकर शौधार रहनी के आवशक्ता है वैपार में आपको तीजी से निर्णा लेने होंगे अध्यान में अध्यात्म के प्रति आपकी खोब रूची रहेगी आपको उम्मीद से जादा धन मिलने से आपके प्रशनता का ठीकाना नहीं रहेगा पर आपको पूरा फूकस रहेगा आपको घूमने फिरने के दोरान कोई महत्तो पूर्ण जनकारी भी प्राप्त होगी शौधान्या आलास और सुस्ती की वज़े से आप काम को टालने का प्रयाज भी करेंगी लोगों के साथ गप सब करनी तथा चैटिंग में अपना समय न प्योग करी साथी से किये वादे को पूरा करने का समय चुका है क्योंकि अधूरे वादे अधूरे रिस्ते के समान ही आज अपने जीवन के कुछ एहम फैसले ले सकती है यह समय कुछ मुश्किल है लेकिन फिर भी हिम्मत ना हरे जीवन का यह तोर भी गुजड़ जाईगा क्योंकि आपका हमेशा साथ देने वाला पार्टनर आपकी पास है आप दोनों अपने जीवन को सवादने में पूरी तरह से सक्छम है नए सम्मन बनने का भी योग है विरोधा भासे ग्रहों की वज़े से आँच्छ विप्रित दिसा में जा सकती है निरनायक निरना लीना चाहते हैं लेकिन आप काफी सतर्क हैं और किसी भी तरह का असंतुलन नहीं चाहती इन विरोधा भाशी प्रभावों के कारण आपका प्यार का जीवन काफी दिल्चस्प हो जाएगा इन सबसे आपको अपने साथे या अपने रिस्ते पर एक सबक मिलीगा जो कि आपके पौधान रहनी के जौरत है के रास्ते में आरही किसी भी महत्वपूर्ण जनकारी आप से छूट न चाहें आप एक उच्छे इस्थान प्राप्त करने में सहायता करने के लिए महत्वपूर्ण संदेह भी हो सकता है वित्ती स्थिती स्थिर रहेगी जिसके लिए आप इतने त्या फोटोग्राफी का प्रदर्शन करने के लिए भी यह समय अच्छा है विशाएक परशानी या आयोजित भुकतान आज की सांदार दिन के रंग में भंग डाल सकती हैं आज अपने प्यार के इजहार करना आपको अच्छे पड़िणाम देगा आप खुश्यों क को नियूजित करने के जरूरत है वर्तमान वे विशाएक कारियों में आ रहे हैं वेवधान का निवारन करने में सक्छम रहेंगे तथा शहयोग्यों और करमचारियों कभी उचिस सहयोग मिलेगा ओर्डर से सम्मंदित अपने टार्गेट को हासल करने में पूरी छमता लग आज ऐसे स्थिती बनेगी जब आपको इलर्जी पैदा करने वाले कारुकों के संपर्के में आना ही होगा बचने का कोई भी विकल्प नहीं होगा इसलिए आपको पहले से ही शौधान होकर रहना होगा इसके लिए एक काम आप यह कर सकती हैं कि अपने खाने की योशने इस प्रकार की रखी किसे आपकी रोग प्रती रोगधर क्षमता बढ़ी और आप संक्रमडों से बच्चे खुब पानी पिए और अपने डाइट में सभी जरूरी विटामें शामिल करें आज का उपाए आश अफन्मान चालीशा का पाट करें साम को सुब रहेगा दोस्तों वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलिएगा मिलते हैं अगली वीडियो में जीवन में हमेशा सकरात्मक सुच के साथ आगे बढ़ती रही आपका देश शुग हूँ